तो और क्या हाल चाल मेरे दोस्तों, आज मैं है ना आप लोगों के लिए एक नेक बैंड का रिव्यू लेकर आ रहा हूँ और काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट है। और वैसे ये है ना बोट की तरफ से, और बोट की एक सीरीज है जहां पर ये प्रोडक्ट्स है ना काफी ज्यादा पॉपुलर है और इवन कह सकते हो बेस्ट सेलिंग प्रोडक्ट है। लेकिन इस बार इन्होंने क्या किया मालूम क्या, इस बेस्ट सेलिंग प्रोडक्ट के अंदर इन्होंने एड ऑन कर दिया है एक और स्पेशल इंटरेस्टिंग फीचर जो है ANC। और इवन यहाँ पर आपको ANC का सपोर्ट तो दे दिया है, और इवन इसके अंदर आप है ना हंड्रेड हार्स का मैसिव प्लेबैक टाइम ले सकते हो। और ऊपर से ना आप इसके अंदर एक और फीचर है जो आता है स्पेशल ऑडियो, और भी इससे ज्यादा इंटरेस्टिंग चीज है। बट ये जो सारी चीजें ना वो आपको मिल जाएगी वन सेवन डबल नाइन, मतलब अठारह सौ रुपए के अंदर ये सारे फीचर्स इस नेक बैंड के अंदर इन्होंने एड ऑन कर दिए। और मैंने ना बोट के बहुत सारे टीडब्ल्यूएस हो गए, नेक बैंड्स हो गए, इवन उनकी जो पॉपुलर सीरीज होती है उन सब प्रोडक्ट के रिव्यू भी किए हुए हैं। और इवन आप ये भी चेक कर सकते हो बोट के जो बेस्ट सेलिंग नेक बैंड्स है ना ये काफी ज्यादा अच्छे रिव्यूज के साथ में आते हैं। इवन इनके जो फीडबैक्स है ना वो भी काफी ज्यादा सही है। तो जो मैं बात कर रहा हूँ वो है यहाँ पर boAt Rockerz 255 ANC। तो देखो सबसे पहली बात तो प्रोडक्ट की जो प्रीमियमनेस है ना वो बॉक्स पे ही देखने मिल रही है। और जैसे ही आप बॉक्स ओपन कर दोगे ना सबसे पहले आपको अपने नेकबैंड मिल जाएंगे, कुछ इंटरेस्टिंग स्टिकर्स है एकदम फंकी टाइप के निकल कर आते हैं, और एक यूजर कार्ड मिलता है जहां पर आपको इसकी जो एप्लीकेशन है ना उसे डाउनलोड कर सकते हो। वो कैसे वर्क करती है वो आपको मैं आगे दिखा दूंगा। ईयर टिप्स आ जाएगी और चार्जिंग केबल आ जाएगी। देखो मेरे पास जो कलर आया है वो है मरीन ब्लू, और भी इसमें दो एक्स्ट्रा कलर मिलते हैं जिसमें से एक है रेवन ब्लैक, और जो मेरा मनपसंद कह सकते हैं थोड़ा पसंदीदा कलर है या थोड़ा सा अट्रैक्शन के हिसाब से जाता है वो है मेजेंटा पॉप। बाकी देखो अगर नेकबैंड के लुक एंड फील पे ध्यान से देखोगे ना तो यहीं पर आपको अपना बोट की ब्रांडिंग मिलती है, और दूसरी तरफ यहाँ पर आपका इसके वॉल्यूम प्लस माइनस बटन है, और पॉज हो गया, माइक हो गया, और ANC के लिए डेडिकेटेड बटन है। और इस तरफ से जैसे स्लाइड करोगे ना यहाँ पर टाइप सी का पोर्ट है चार्जिंग करने के लिए, और ये जो ANC का बटन है ना इसे डबल टैप करने पर है ना जो स्पेशल ऑडियो है ना वो चालू हो जाता है, और वो कैसे वर्क करेगा वो आपको मैं आगे दिखाता हूँ। बाकी ये जो मस्त में अपने नेकबैंड स्टाइल में आते हैं, लगाओ पहनो और जहां जाना जाओ, टेंशन नहीं है कि कहां पर रख दिया, कुछ मिसिंग होने का जो टेंशन होता है ना वो बिल्कुल नहीं, क्योंकि आपके गले पे ही चिपके रहते हैं। और इसमें आपने एक चीज नोटिस करेगी, इसमें पावर ऑन ऑफ वाला बटन नहीं था, और यहाँ पर बोट ने इसे जो नाम दिया है ना वो है हॉल स्विच। बेसिकली यहाँ पर ये इस तरीके से कनेक्ट हो जाएंगे तो वहां पर ये टर्न ऑफ हो जाते हैं, और जैसे यहाँ पर ये डिटैच हो जाएंगे तो उस तरीके से पावर ऑन हो जाते हैं। और रही बात यहाँ पर जो ईयरबड्स की हाउसिंग है ना वो भी काफी अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ में आती है, प्लास्टिक भी अच्छा खासा मटेरियल यूज किया हुआ है। और इवन जो नेक बैंड है रबरिंग कोटिंग के साथ में वो भी काफी सही है, और जो नेक बैंड आपका गले में सपोर्ट हो रहा है वहां पर भी जो कोटिंग है वो भी काफी ज्यादा अच्छा है। और इवन इसकी जो फ्लेक्सिबिलिटी इतनी अच्छी है, आप इसे किसी भी तरीके से मोड़ लो, कैसे भी कर लो, कहीं भी रख दो, ब्रेकेबल के जो चांसेस है वो ऑलमोस्ट खत्म हो जाते हैं। और इवन आप इसे आराम से कहीं भी पॉकेट में कैरी कर सकते हो, इवन ज्यादातर हम नेक पे ही लगा के रखेंगे। और दूसरी चीज ये है ना मुझे नेक बैंड में अच्छी लगती है कि इनका ना खोने का डर नहीं रहता, क्योंकि आप जैसे गले पे लगाओगे तो आपको पता है भाई दूसरे ईयरबड कहाँ गए, वो टेंशन नहीं आता इसके अंदर। सो ऑलमोस्ट यहाँ पर जो बिल्ड क्वालिटी है फर्स्ट इंप्रेशन में काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग देखने मिल रही है। बाकी कुछ जो एक्स्ट्रा फीचर्स आते हैं जैसे कि इसके अंदर I P x four की रेटिंग आती है, और साथ में डुअल पेयरिंग ऑप्शन के साथ में आते हैं। और यहाँ पर है ना हॉल स्विच मैग्नेटिक ईयरबड्स मिलते हैं जहां पर आप इसे टर्न ऑफ कर सकते हो और टर्न ऑन कर सकते हो। और थर्टीन एम एम के ड्राइवर्स आते हैं विद बोट सिग्नेचर साउंड। और इसमें ना आपको टोटल थ्री माइक्स मिलते हैं जो A I E N टेक्नोलॉजी के साथ में आते हैं और इसमें जो ANC है ना वो 32 प्लस डीबी के साथ में आता है। और इसके अंदर जो बैटरी लाइफ है ना वो 100 हार्स की निकल कर आती है। और इस पर आपको ASAP चार्जिंग का भी ऑप्शन मिलता है, जो है ना भाई 10 मिनट की चार्जिंग पर आपको 24 हार्स का प्लेबैक टाइम निकाल के दे देगा। देखो सबसे पहली बात, फिटिंग का कोई टेंशन नहीं है, नेक पे लगाया आराम से फिट हो गया, कोई इशू नहीं है। तो जैसे आप इसे कनेक्ट करना चाहते हो तो पहले डिटैच करना है आपको इस तरीके से। आपके फोन में ना एक ऑप्शन आ जाएगा, पॉप हो जाएगा, जिसको हम लोग कहते हैं गूगल पेयरिंग ऑप्शन। वो इसके अंदर पहले से मिल जाता है, जो मैं कह सकता हूँ जो प्रीमियम ईयरबड्स नेक बैंड्स आते हैं ना उनके अंदर ये फीचर आता है। और वही ये सेम चीज boAt Rockerz 255 ANC के अंदर मिल रही है, जिसमें आपको गूगल फास्ट पेयर है। बस करना कुछ नहीं, वन टैप पे आपका कनेक्ट हो जाएगा, बाकी आपको ज्यादा कुछ हेडेक लेना नहीं है। और रही बात यहाँ पर कनेक्टिविटी को लेकर, जैसे ही समझ लो आप फर्स्ट टाइम आपने कनेक्ट कर लिया और जब सेकंड टाइम आओगे तो जैसे आप है ना अपने फोन से जैसे जब तक इसे डिटैच करोगे, कान में लगाओगे, तब तक ये फास्ट पेयर हो चुका होगा। मतलब ऐसे नहीं कि आपको वेट करना पड़ेगा। तो इसमें ना डुअल पेयरिंग ऑप्शन मोड आता है। फॉर एग्जाम्पल आपके फोन से कनेक्टेड है, आप मतलब ट्रैवल कर रहे हो, जहां पे भी जा रहे हो, तो आप आराम से गाने वाने सुनो। जैसे आपने सेटअप पे बैठे काम वाम करने, तो आपने अपने लैपटॉप के साथ भी इसे कनेक्ट कर सकते हो। तो लैपटॉप के अंदर आप कोडिंग कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, जो अभी अपना काम एंटरटेनमेंट वाली बातचीत हो गई, तो वो करते करते सडनली आपके जो मेन फोन है उस पर कॉल आ गई, तो आपने अपने लैपटॉप से कनेक्ट किया था, अब फोन आ गया तो आपको ऑप्शन मिलता है डुअल पेयरिंग का, जिसकी वजह से दूसरे डिवाइस में जो मेन डिवाइस है आपका वहां पर वो ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाएगा और डायरेक्ट आप कॉल ले सकते हो और कॉल खत्म करो, वापस लैपटॉप पे आ जाओ। तो इस तरीके का जो फीचर है ना वो भी एक प्लस पॉइंट हो जाता है, एक ही मशीन से दो डिवाइसेस को ऑपरेट करना। और इस नेकबैंड पर ना एक और इंटरेस्टिंग बात यह है कि इस पर ना आपको ऐप सपोर्ट मिलता है। ऐप सपोर्ट होने से पहली चीज तो ये हो जाती है कि इसमें जब भी कोई फर्मवेयर अपडेट आएगी ना वो आप डायरेक्टली अपडेट कर पाओगे अपने एप्लीकेशन के थ्रू। और फर्मवेयर अपडेट नेकबैंड्स के लिए ये एक प्लस पॉइंट है भाई, मतलब प्रीमियम कैटेगरी में सारी चीजें आती है और वो आपको यहाँ पर ये सारे बेनिफिट्स मिलते हैं। तो ऐप स्टोर और प्ले स्टोर पे आपको ये एप्लीकेशन मिल जाएगी बोट हियरेबल्स, वहां से डाउनलोड कर लेना या फिर स्कैन कार्ड मिलता है अपने बॉक्स के अंदर, वहां से स्कैन करोगे तो भी जा सकते हो। और गूगल लेंस के थ्रू स्कैन कर लेना और डायरेक्ट आपको प्ले स्टोर या जो भी आपका डिवाइस होगा ऐप स्टोर वहां पे लेके चले जाएगा, डाउनलोड कर लेना। तो प्ले स्टोर से मैंने इसे डाउनलोड कर लिया था और जैसे आप ओपन करोगे ना तो यहाँ पर आपके जो डिवाइसेस है वो दिख जाएंगे। जैसे कि मैंने ये कनेक्ट किया है boAt Rockerz 255 ANC और इसी पर आपको पूरा प्रीव्यू मिल जाएगा कितनी परसेंट बैटरी है, साउंड ऑप्शन मिल रहा है, वहां पर आप नॉइस कैंसिलेशन हो गया जिस पर आपको ANC मोड पे अलग अलग ऑप्शन है, एम्बिएंट मोड भी मिलता है, ANC मिलता है और डिफॉल्ट ऑप्शन है। उसी के बाजू में टच ऑप्शन पे मिलता है जहां पर आप अपने हिसाब से लाइक सिंगल टैप पे क्या ऑप्शन रखना चाहते हो, पॉज एंड प्ले और अलग अलग ऑप्शन पे आप अपना चेंजेस भी कर सकते हो। अगर जैसे कि यहाँ पर टू टैप पे आप BEAST Mode ऑन करना चाहते हो तो वो आप सेटअप कर सकते हो। और वहीं पर नेक्स्ट आता है सिस्टम पर, जहां पर मैंने कहा कि फर्मवेयर अपडेट वगैरह करना है तो वो सारा ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल है। तो वापस साउंड पर आते हैं और उस पर आपको नीचे देखने मिलेगा स्पेशल ऑडियो, जिसमें ऑन कर सकते हो, ऑफ कर सकते हो और यहाँ पर आपको बोट एडेप्टिव इक्वलाइजर मोड मिलते हैं। तो उसी के बाद में कुछ इस तरीके से सेटअप होंगे जो आप इस पे कर पाओगे। फिर इस पर आपको मिलता है बोट एडेप्टिव इक्वलाइजर, आप अपने हिसाब से भी कॉन्फ़िगर कर सकते हो और यहाँ पर आपको अलग अलग ऑप्शन भी मिल जाते हैं। तो जो IPX4 की रेटिंग इस पर आती है तो पानी के छींटे वीटे हो गए वो आराम से झेल लेगा। और एक एग्जाम्पल अगर आप जिम करते हो, स्वेट प्रूफ आप कह सकते हो, जिसकी वजह से आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट IPX4 का मिल जाता है। अभी देखो जो सबसे इंटरेस्टिंग फीचर आता है स्पेशल ऑडियो, अब वो किस तरीके से वर्क करता है। बेसिकली आप इसे ना 3D surround sound भी कह सकते हैं। मैंने एक यूट्यूब पर कंटेंट रहता है कि जहां पर आपको 5D audios आते हैं, जैसे कुछ 3D audios आते हैं, जहां पर देखो होता ही है कि एक तो समझ लो आपका नॉर्मल बेस ऑडियो है सिंपल सा, जहां पर यहां से एक साउंड आ रहा है, यहां से साउंड आ रहा है, इसी तरीके से फील हो रहा है, लेफ्ट एंड राइट वाली बातचीत हो जाती है। लेकिन 3D spatial audio में आपको क्या होता है, आप उसको ऑन कर सकते हो एप्लीकेशन के थ्रू और या फिर डायरेक्टली आपको ऑप्शन मिलता है, जैसे मैंने आपको स्टार्ट में बताया करके। तो जैसे वो एक्टिवेट करोगे ना तो आपको अभी ऐसा फील होगा कि आपने जो अभी ऑडियो सुन रहे थे ना नॉर्मल, वो आपको जैसे लेफ्ट एंड राइट वाली बातचीत फील आ रही है, अब वो सराउंड हो जाएगा। ऐसा लगेगा आपको कि कोई इस तरफ से कोई पीछे से कोई तो चल के आ रहा है, और एग्जाम्पल अगर सच में चल के आ रहा है तो वो वाली फील आएगी, या फिर पीछे से कोई ड्रम बज रहा है, तो वो सारा एक्सपीरियंस है ना पूरा सराउंड होता है ना, उस तरीके से फील होगा। जैसे कि अगर आपको इसे और बेटर तरीके से समझना है ना तो यूट्यूब पर आप कोई कंटेंट डालो जिस पर आपको एक 3D का एक डेमो दिखा देंगे किस तरीके से आपको वो स्पेशल ऑडियो फील करवाता है। और अगर आप इसे सिंपल लैंग्वेज में समझना चाहते हो ना तो आप थिएटर तो गए होंगे मूवीज वगैरह देखने, बस वही वाली बातचीत वहां पर फील आती है। जैसे हम सेंटर में बैठे हैं, कहीं भी बैठे हैं, बट लिटरली ऐसा फील होता है ना कि जैसे यहाँ से बाहुबली का रथ चलकर आ रहा है और वहां से मतलब कोई बल्लाल देव वगैरह कोई मार रहा है तीर वगैरह, तो फील होता है ना कि सराउंड पूरा हो रखा है पूरा साउंड। तो वही वाली बातचीत आपको इस नेक बैंड में मिल जाती है boAt Rockerz 255 ANC के अंदर। तो देखो अगर म्यूजिक क्वालिटी को लेकर बात समझोगे ना तो सबसे पहले यहाँ पर आता है इसके अंदर बोट सिग्नेचर साउंड। अब ये कैसा है मालूम है क्या, जब कोई आप कंटेंट एक्सपीरियंस करते हो, फॉर एग्जांपल मूवी लवर हो, म्यूजिक लवर हो, तो उन लोगों के लिए जो साउंड यहाँ पर निकल कर आता है लिटरली अच्छा खासा बेस फील होता है, जिनको बेस पसंद है उस हिसाब से भी। और जब आप कोई म्यूजिक एक्सपीरियंस लेना चाहते हो किसी भी एक एनवायरनमेंट में अच्छी तरीके से बैठ के, प्लस ANC का भी जो ऑप्शन दे रखा है, वो दोनों का कॉम्बिनेशन जब मिलता है ना तो जिसकी वजह से जो साउंड एक्सपीरियंस है ना वो थोड़ा सा नेक्स्ट लेवल चले जाता है। लाइक इसके अंदर अगर मैं म्यूजिक रिव्यू आपको सिंपल तरीके से दे दूं ना, जैसे कि अंदर जो बोट सिग्नेचर मोड है ना उसकी वजह से जो साउंड है वो काफी ज्यादा रिच फील होता है, जिसकी वजह से आप अपना कंटेंट और अच्छी तरीके से एंजॉय कर सकते हो। अब मैं यहाँ पर उन लोगों को भी रिकमेंड कर सकता हूँ जिनको अच्छा खासा ट्रेबल बेस पसंद है, उन लोगों के लिए यहाँ पर ये ऑप्शन निकाल देता है। और जिनको भी मूवीज वगैरह देखना पसंद है, मतलब बेसिकली दोनों के लिए यहाँ पर प्लस पॉइंट हो जाता है। लेकिन अगर आप गेमर हो, एक जो गेमिंग कम्युनिटी अलग से बनी रहती है, तो उन लोगों के लिए भी यहाँ पर एक बेनिफिट ये है कि इसके अंदर आता है BEAST Mode. अब वो आपको एक्टिवेट करना है। यहाँ पर मैंने मेरे हिसाब से कस्टमाइज कर लिया, आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो। यहाँ पर सर्कल पे डबल टैप करने पे BEAST Mode मेरा ऑन हो जाता है, जिसकी वजह से अब हो जाती है 60 मिली सेकेंड की सुपर लो लेटेंसी चालू हो जाती है, जिसकी वजह से अगर आप कोई ऐसे एफपीएस वाले गेम खेलते हो जहां पर एनिमी के फुटस्टेप रीड करने हैं, लेटेंसी नहीं आनी चाहिए, ऑलमोस्ट आप अपना गेमिंग वाला एक्सपीरियंस अच्छी तरीके से लेके जा सकते हो।
मतलब म्यूजिक लवर, मूवी लवर्स हो गए और इवन गेमिंग लवर हो गए, तीनों का ट्रायंगल एकदम सही तरीके से बैठ जाता है। और इसमें आपको वॉइस असिस्टेंट फीचर भी मिलता है, जैसे कि अगर आपने फोन अपना एंड्रॉइड से कनेक्ट किया है तो गूगल असिस्टेंट आ जाएगा और जो भी आपको कमांड करके पूछना है पूछ सकते हो। और अगर आप अपने आईफोन वगैरह पे हो तो वहाँ पे सीरी भैया आ जाएंगे या देवी आ जाएगी, जो भी है, और वहां से जो भी कमांड है वो लेके मजे कर सकते हो। और देखो रही बात फिटिंग को लेकर है ना, लिटरली एकदम बस ऐसे कनेक्ट किया ना और ऐसे जाके फिट होता है ना कि भाई कुछ बोल ही नहीं सकता, इतना अच्छा एक्सपीरियंस है फिटिंग को लेकर। और अगर आप पहन के रनिंग करते हो, जॉगिंग करते हो, तो वहां पर भी कंफर्ट एकदम कानों को एकदम चिपक के बैठे रहते हैं और आराम से आप अपना सेशन कर सकते हो। अभी देखो इस ईयरबड के अंदर है ना तीन माइक आते हैं जो A I E N X technology के साथ में।
अब यहाँ पर आप जो मेरी ऑडियो सुन रहे हो वही इसी के नेक बैंड में रिकॉर्ड हो रही है और किस तरीके का आउटपुट है। फॉर एग्जांपल अगर आप जब कॉलिंग करते हो सामने वाले को आपकी आवाज कैसी जाएगी वो आप पता कर सकते हो। इवन अगर आप गेमिंग करते हो और आपका जो टीममेट है उसको आपकी आवाज कैसे डिलीवर हो रही है वो यहाँ पर आपको पता चल रहा है। Mic one two three four check, like share subscribe comment जो भी सही लगता है कर देना।
अभी जो 1800 से 2000 रुपए के अंदर boAt Rockerz 255 दे रहा है, जो ANC 32 डेसिबल के साथ में है, वो लिटरली काफी ज्यादा इंप्रेसिव है। अगर आप जब यूज करते हो, कोई ऐसा एनवायरनमेंट होता है ना जहां पे बहुत ज्यादा शोर शराबा है, जिनको नहीं पता ANC कैसे वर्क करता है, बस वो बता देता हूँ। ANC में यहाँ पर आपको एनवायरमेंटल नॉइज कैंसिलेशन मिलता है। जैसे कि आपने एक लगाया अपना नॉर्मल नेक बैंड और बाहर सपोज कोई टीवी चल रहा है, कोई ट्रक वगैरह चल रहे हैं, वो भी ऑडियो आ जाते हैं नॉर्मल वाले ईयरफोन्स में। पर जैसे आप इसका ANC ऑन करोगे ना, तो आप जो भी कंटेंट कंज्यूम कर रहे हो, सुन रहे हो, तो वो आप तो आराम से सुन सकते हो, इवन और बेटर तरीके से सुन पाओगे, क्योंकि बाहर की जो ऑडियो है ना पूरी कट ऑफ हो जाती है और वो जो एक्सपीरियंस है ना कानों पे लगाने के बाद ही आता है। मतलब मैं आपको समझा रहा हूँ ना तो आपको लगेगा हाँ ठीक है कुछ बड़ी बड़ी बातें कर रहा है, लेकिन जब आप पूरा एक्सपीरियंस लोगे ऐसे कनेक्ट करके और ANC जैसे ही चालू करोगे, बटन आता है डेडिकेटेड, तो पूरा ऑडियो बाहर का कट ऑफ हो जाता है, शोर शराबा आपको बिल्कुल फील नहीं होता। और दूसरी चीज है कि अगर आपको ऐसा है कि सामने वाले की बात भी सुननी है तो वहां पर आता है एम्बियंस मोड। अब वहां पर जैसे ही आप इस पे ANC को वापस टैप करोगे तो एम्बियंस मोड पे चला जाएगा, तो वहां पर आप अपनी जो ऑडियो कंज्यूम कर रहे हैं वो भी सुन सकते हो और सामने वाला क्या बोल रहा है वो भी सुन सकते हो। बेसिकली जो एम्बियंस मोड है ना वो भी काफी अच्छी तरीके से वर्क करता है और ANC जिस प्राइस पर आता है वो भी वहां पर एकदम बेस्ट तरीके से काम कर रहा है। और यहाँ पर आपको एक और चीज मिलती है, boAt adaptive AQ powered by Mimi. और इवन इसकी जो मैग्नेट की पावर्स भी है ना वो भी काफी अच्छी है, मतलब अच्छी तरीके से स्टिक होके रहते हैं। तो देखो एंड में अगर फाइनल बात करें ना, जो ये बोट ने रॉकर्स 255 ANC बनाया ना, पहले तो ये इनके ऑलरेडी अच्छे खासे बेस्ट सेलिंग प्रोडक्ट्स हैं और उसके बाद में जो प्राइसिंग रखी है ना उसके हिसाब से जो सारे फीचर्स आए ना वो भी काफी ज्यादा अच्छे हैं और अदर ब्रांड्स के लिए मेरे हिसाब से अच्छा खासा कॉम्पिटिशन बन गया है। और साउंड एक्सपीरियंस भी काफी ज्यादा अच्छा निकल कर आता है, म्यूजिक वगैरह, मूवीज वगैरह, इवन गेमिंग हो गया, वो सारे सबको लोग के लिए आराम से आप यूज कर सकते हो। और इवन जो ये हॉल स्विच मिलता है ना, जिसकी वजह से आप डायरेक्ट ऑफ हो गया ऑन हो गया, वो ऑप्शन भी अच्छा है। प्लस फर्मवेयर अपडेट का भी ऑप्शन जो दिया है बोट ने, वो भी एक प्लस पॉइंट निकल कर आता है। तो अच्छे खासे पॉजिटिव पॉइंट्स बन जाते हैं इस boAt Rockerz 255 के लिए। सो डेफिनेटली मैं यहाँ पर आपको रेकमेंड कर सकता हूँ इसे बाय करने के लिए। जो भी प्रोडक्ट के बाय लिंक्स और कलर ऑप्शन जो भी है वो सब कुछ मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में एड ऑन कर दूंगा, आप अपने हिसाब से चेकआउट कर सकते हो। और होप सो ये वीडियो आप लोग को अच्छी लगी हो, लगी है तो मस्त में लाइक शेयर सब्सक्राइब और शेयर कर देना। बाकी नेक्स्ट कौन सा और वीडियो देखना चाहते हो कॉमेंट कर देना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए टेक केयर एंड बाय।